हालो फ्रेंड्स तुड़े विल डिस्कस एबाट दा लेविंग रेप्टाइल क्रोकोडेलिया के वारे में बात करेंगे सबसे पहले क्रोकोडेल का नाम आते ही हमारे दिमख में एक पिशाल आकार के मगरमच्छों के वारे में चेहरा वबर करके सामने आता है मगरमच्छ यानी ओ रेप्टाइल्स अन्के ये रेप्टा इस के रेप्टाइल्स है और रेप्ताइल्स जो एफ के लिए बने हुए हैं and laterally compressed, इनकी पूँच बड़ी होती है, ताकदवर होती है और पार्च व संपीड़त होती है, लिम्ब शॉर्ट बाट पावरफुल, पैर छोटे होते हैं, लेकिन शक्तिचाली होते हैं, लेकिन शक्तिचाली होते हैं, क्लॉड और वैब्ड होते हैं, इनकी जो पसलिया हैं, वो दूशाकित होते हैं, अब्डोमिनल रिप्स आर प्रजेंट, टीथ नूमरेस होते हैं, थीक ओड़न्ट embedded in the sockets of jaws, और जबड़ों पर अंदर की तरफ दसे हुए रहते हैं, ताकि यह मजबूती से दसे हुए रहते हैं, ताकि शकार को पकड़ते से में और चबाते से में तूट न जाएं, हर्ट completely four chambered होता है, दो origal होते हैं, दो ventrical होते हैं, बाकी दूसरे reptiles में three chambered होता है, Cloacal Aperture is a longitudinal slit एक लमबवत खाच की रूप में Cloacal Aperture पाया जाता है male with the median erectile penis and male के अंदर median penis पाया जाता है crocodiles और alligators के example है these large reptiles are well adapted for aquatic life ये बड़े विशावलाकार के जो reptiles हैं ये पानी में रहने के जलिये जीवन के लिए अनुकूलित हो चुके हैं ये पानी के राजा कहलते हैं ये पानी पर सामरज रहता है उनका जिसे कहते हैं पानी में रेकर के मगरमच से वैर नहीं करना चाहिए इसलिए क्योंकि मगरमचों का शासन रहता है मगरमच हुआ के राजा है इनके नाख, आख और कान ये तीनों चीजें पानी से बाहर रहते हैं जब उनका पूरा बदन पानी में डूबा हुआ हुआ रहता है उसके बाद ही तो इक्योंके उनके सबसी तौप्मोस्ट टर्मिनल रहते हैं तौस बिधिंग से बेखना और सुनना ये अन बिना ब्यवद्धान के होता रहता है When the animal dives, nostrils are closed by valves, nictitating membrane are drawn over the eyes, ear open and shut down by the skin flap and the ovipares, they lay 20 to 50 eggs over the heap of the diverse or in the sand इनके जब ये पानी में dive लगाते हैं जब ये अंदर dive लगाते हैं तो उसमें इनके आँखों के उपर nictitating membrane उनको cover कर लेती है इनके कानों के उपर flap cover कर लेता है और इनके nose के उपर नाक के उपर भी वो valve बंद कर लेते हैं उसको इस प्रकार से उन वो सुरक्षित रहते हैं इन चद्रों में से पानी ये मिटी ये वेक्टेरिया अंदर नहीं जते है अब इनके crocodiles जो हैं वो reptiles तो हैं लेकिन reptiles में भी इनके advanced reptiles हैं और advanced reptiles होने के क्या कारण है उसको advanced character कौन कौन से हैं इनमें जिसके कारण इनमें जिसक shockets के अंदर रहते हैं मजबूती से अंदर धंसे होगे रहते हैं इनका two third part अंदर धंसा हुआ रहता है और one third part बाहर निकला हुआ रहता है एक complete bony palate रहता है इनका जो तालू है उसके अंदर ये bones के बना होता है lungs with the plural cavity इसके अंदर lungs में वायकोष रहते हैं muscular diaphragm is present in the mammal very important thing कि इ इनमें diaphragm पायाता है और किसी reptile में diaphragm नहीं होता केवल crocodiles में diaphragm होता है completely four chambered heart होता है पूरी तरह से चतुस कोष्ठी हर्द होता है जिसमें दो auricle और दो ventricle होते हैं it grows nine to ten to eight to nine meters and is very feared और बड़े विशाल आकार के होते हैं इतने विशाल आकार तो किसी भी reptile का नहीं होता ज जीव नहीं पायाती तो स्वाद कैसे लेते हैं स्वाद की जरूती नहीं क्योंकि इनकी यह मास आ रही है जो भी मास बक्षी है जो भी बोजन मिल जाता है उससे स्वास खा जाते हैं लेकिन इनकी नाक में से कुछ sensory स्वादिस्ट कलका होती हैं जो स्वाद ले लेते हैं ले लेकिन ये दोनों ये अलगल हुते हैं उनकी पैंचान के लिए हम आगे चलते हैं, उनकी पैंचान के लिए ये है कि दोनों में difference कया है कि crocodile और alligator को पैंचान हींगे किससे अगर वो सामने आजायें तो Crocodile belong to the family crocodility and alligators को alligaternity family के नदर रखा है Crocodile has very long, narrow and V-shaped snout जिनका snout V-A-KAR का है यानि नुकिला हुआ अगे से और जबड़े उसके चोड़े हों वो alligator, वो crocodile होता है और जिनका U-shape होता है वो alligator होते है Because of the wide snout alligator is packed more crushing power to eat prey like turtle and constitutes a part of diet alligator में इतनी ज़्यादा शक्त शाली उनका U-A-KAR का होता है जबड़ों में इतना ज़्यादा शक्ती होती है कि वो कच्छुए के कवच को भी तोड सकते हैं और उसको खा सकते हैं और कच्छुए इनकी डायट मनते हैं और कोई जीव जन्तू कच्छुई के कवच को नहीं तोड सकता सेवाए अलिगेटर के मगर मच भी नहीं, क्रोकोडाइल भी नहीं तोड सकता दे नेरो क्रोकोडाइल स्नाउट, अल्दो इस्टिल वेरी पावरफुल क्रोकोडाइल जो हैं, वो हलांकि उनके जवडें भी मजबूत होते हैं, लेकिन फिर भी कच्छुई को नहीं खाते हैं, वो उसको एवाइट करते हैं, ज्यूंकि ज्यादा तर जो भूजन हैं, वो मचली और इस्तंदारी जीव उसके भूजन बनते हैं क्रोकडाईल और अलियूंकि जी ये एक टेवल हैंज के ने एद रफेंस वताए हेा, क्रोकडाईल बनूग ड़कुल वीधडे रूंकि ठाव्डेड करेंगे है, क्रोकडाईल भी मॉलिऑट Алियूर десятय ही क्रोकडाईल अस्तंदारी बलोंग झाग्र्घक 3 meter long only the lighter olive green in color olive green color होता है crocodiles का जबकि alligator का जो color है वो blackish होता है मटमेले रंके काले रंके होते है crocodiles narrow crocodile snout although still very powerful is not really suited for the prey like turtle but it is very versatile for the fish and mammalian prey जसा कि अभी बताया कि crocodiles के जो प्रेव होजन है जबकि alligator के बोजन है वो कछोई भी शामिल होता है जबकि alligator के बोजन है वो कछोई भी शामिल होता है both jaws are nearly the same width and so the teeth are exposed with all along the jaw line in the interlocking pattern when the mouth is closed and the wider jaw of the when the mouth is closed the teeth of the lower jaw fits into the socket of the upper jaw while only the teeth of the upper jaw are exposed along the lower jaw लाइन अब इन दोनों के अंतर कैसे करेंगे अगर दोनों का मूँ बंद है और बंद होने के बाद में यदि दांत दिखह रहे हैं क्योंकि दांत दिखते रहते हैं आपसमें ऐसे उए लेую और क्रोकोड्सR और यदि मून जब की संख्या गरी सकते हैं तो ऊपरी जवडे में क्रोकोडाइल के ऊपरी जवडे में 18 से 19 जांत पाये जाते हैं और निचले जवडे में 15 कऊथ emulate जबकि alligator के अंदर 17 और 22 जात पाये जाते हैं crocodiles snout and his snout is broad and pointed alligator में जैसा कि अभी बताया ये एक scheint जिसके ऌंदर ऑफर वाला चित्र यह सुनावा जिसमें प्रिकाल liao जो यह चैदर आ along the upper and lower jaw and look like the bird vegetable. They detect slight change in the water pressure which is believed to help the animal to locate their prey. Crocodile के और alligator के दोनों के मूँ के अंदर जो लोर जबडा है उसके पास में एक पिट पायाता है, संसरी पायाता है जो पानी में किसी भी हलचल को detect कर लेता है और उसे dermal pressure receptor कहते हैं वो प्रे की उपस्तिती को जांच लेते हैं उससे detect कर लेते हैं कि प्रे कितनी दूरी पर है और उस हलचल से वो अपनी शिकार के पास पहुंच जाते हैं In terms of nesting in crocodile, they egg in the mud and sand and near the brackish water and while the alligator make their nest out of mounds and vegetation surrounding the fresh water जो alligator हैं वो अपने अंडे vegetation पर देते हैं Fresh water के आसपास पाई जाने वाली vegetation के उपर और जब कि crocodile हैं वो मिट्टी खूद करके और गड़ा बना करके उसके अंदर अंडे देते हैं और उस पैरों से रवेट देते हैं उसको भर देते हैं उपर मिट्टी देते हैं कि उनके परवक्षी उनके अंडों को नुकसान नहीं पहुचाएं खाएं नहीं Crocodile's wetting force is more than 5 pounds per square inch एक square inch पर 5000 pound का ताकत लगाने की क्षमता crocodiles में होती हैं इतनीक शमता तो किसी में नहीं होती great white shark जिसकी ताकतवर जबड़े माने जते हैं उसमें भी 400 pound per inch की ताकत लगती हैं और हैना जिसे ताकतवर मैमल माना जता है कार्णीबूरस मैमल माना जता है उसमें 800 से लेकरके 1000 pound square inch की ताकत लगाने की शमता होती है जब की जयादा लंबा क्रोकोडेल पाया गया था वो रिकॉर्ड किया गया था लार्GEST LIVING CROकोडील लॉ जोन मिटर प्रॉट भॉट्ट इस दिए 24 Ultra Brocaoół al compared inОdisha India बृ डिशे में पाया ता है सभशी वड़ा record के गया था लिफ इंब बितर कानिका विडिलाप चुरी अ जुन जुन जजस वास अन्यश्य की गुनाथ भूज अवड़ अक्टॉड अज़ अगॉड प्रिकोर्ड with with the 2.5 meter being considered very large this is all about crocodiles crocodilia thank you thank you very much